आप सब जानते हैं कि रेलवे के साथ प्रदानमंत्री जी का एक भावनात्मग जुडाव है और रेलवे के हर डाइमेंशन को चाहे स्टेशन हो, ट्रेंस हो, पैसेंजर आमेनिटीज हो, सेफटी हो, नई-नी टेकनोलोजीज को लाना हो हर तरीके से प्रदानमंत्री जी एक बहुत ही सिस्टेमेटिक तरीके से रेलवे के डिवलपमेंट के लिए हम सब को मार्ग दर्शन देते हैं उसी कड़ी में रेलवे स्टेशन के री डेवलप्मेंट का जो काम है उसमें टोटल डिजाइन के जो एलिमेंट्स हैं कि कैसे डिजाइन होना चीए, किस तरह से सोचना चीए इसके बारे में आज एक बहुती महत्वपून देडने लिया गया है माने प्रदानमंत्री जी का ये कहना है कि स्टेशन शेहर का एक सेंट्रल प्लेस होता है तो उसका जो डेवलप्मेंट हो, वो शेहर के साथ एक इंटीग्रल डेवलप्मेंट के हिसाब से होना चीए इसका इंटीग्रल डेवलप्मेंट के माने क्या है Integral Development में इस तरह से है Station के दोनों तरफ शहर का विस्तार हुआ तो जनरली हम देखते हैं कि पुराने शहर जितने भी हैं उसमें Railway Station एक तरीके से शहर के दो हिस्सों के बीच में इस्थित रहता है तो Station शहर के दोनों हिस्सों को जोडने वाली कड़ी बने ऐसा Design का Element आना चाहिए सबसे पहली बात ये दूसरी बात ये कि Station के साथ साथ जब शहर डेवलप हुए तो बहुत congested तरीके से अलिया गलिया बनी और वहाँ पे आना जाना मुश्किल होता है तो किस तरह से Station तक आना, Station से जाना, उस एरिया से निकलना इसके लिए जो Transportation, Traffic का Planning करना है वो आज के हिसाब से नहीं, आगामी 50 वर्षों के हिसाब से सोचके वैसी Planning करो, जिससे कि कोई भी काम करने में एक स्थाई समाधान निकले शहर के लिए तीसरा, Station के अंदर अगर हम जाएं तो आज हम देखते हैं कि Station की Building होती है फिर Platform होते हैं, फिर पट्रियां होती हैं, फिर एक Foot Over Bridge पुलिये के उपर से अगर जाएं, फिर Platforms होते हैं, फिर आगे पट्रियां होती है ये Construct सौ वर्षों से चला आ रहा था इसकी बजाए एक नया Design Element जिसमें की Roof Plaza एक बने Roof Plaza का माने क्या हुआ, कि जो हमारे Platforms और पट्रियां हैं, इनके उपर की जो Space है, इस Space का Maximum Utilization हो सके यहाँ पर एक नई Urban Space बने, एक नई, एक स्थाई जगे बने, जिस पर Food Courts हो, अच्छा Waiting Area बने, बच्चों की खेलने के लिए जगे बने, मान लो Parents जा रहे हैं, बच्चों के साथ जा रहे हैं बच्चों को उस वक्त समालना मुश्किल सा होता है मैं तो जब बच्चे छोटे थे तो कई बार एक बच्चा इदर दौड रहा है, एक बच्चा इदर दौड रहा है तो खेलने की एक छोटी सी जगे बन जाए लोकल प्रॉडक्ट्स है, अगर आप जाओ, किसी भी शहर के देश के कोने कोने में जाओ, कहीं पे साड़ी, कहीं पे खिलोने, कहीं पे अलग तरह की मिठाई जो लोकल प्रॉडक्ट्स हैं, लोकल प्रॉडक्स की सेल का भी एक पॉइंट हो तो ये जो roof plaza बने, ये roof plaza एक नई urban space की तरह develop हो, जिसमें जैसा आपने कई अच्छे world class stations में देखा होगा, इस roof plaza में बहुत सारी facilities रहे. चौथा हर तरीके से दिव्यांग friendly, हर तरीके से possible हो green, solar panels लगे roof के उपर, energy consumption minimize हो, सफाई और इन सब की चीजों का एक integral तरीके से develop हो, तो ये एक intelligent building, एक sustainable building, एक green building और एक city friendly city center बने, उस कल्पना के साथ stations का design हो. आप सब के सामने आज cabinet में भी इसका फैसला लिया गया, total देश के 199 stations का redevelopment का काम चल रहा है, जिसमें basically 50 लाग से उपर जहां traffic है, footfall है, साल का, उन सब stations को एक साथ लिया जा रहा है, और जैसे जैसे इसमें progress होगी, उसके नीचे, 50 के बाद में 10 लाग से उपर वालों को भी next phase में लिया जाएगा, इसमें से 47 stations के tender निकल चुके हैं, और 32 stations पे काम physically चालू हो चुका है, तीन जो देश के सबसे बड़े stations हैं, नई दिली, मुंबई का चैतरपती शिवाजी महराज टर्मिनस और एमदाबाद station, ये तीन जो बहुत बड़े stations हैं, इन stations के लिए आज cabinet न माने प्रदान मंत्री जी ने cabinet में 10,000 करोड रुपे इनके लिए sanction हुए, उसके design के कुछ elements आपके सामने इस presentation के मादियम से रखेंगे, अगर ये है निव डेली रेले इस्टेशन आपके सामने, इसके आप अगर देखते हो, ये आज की situation है, ये आज का station है, इसके पूरे एरिया को अगर आप देखते हो, एक तरफ पहाडगंज, एक तरफ अजमेरी गेट, और platform एरिया एक तरीके से skewed सा है, कुछ tracks पहाडगंज की साइड लंबे जादा है, कुछ platforms अजमेरी गेट की तरफ लंबे जादा है, और शहर का एक central प्लेस है, कनौट प्ल इसकान, जितना भी उसमें railway की land है, और railway के आसपास की land है, जिसमें कई सारे offices है, कई सारे की colonies है, उन सब को डेली के master plan के साथ integrate करके, एक transit oriented development, TOD, transit oriented development, उस concept पे पुरा इसका master plan बनाया गया है, इस master plan में platform, station और उसके चारो तरफ जो traffic का flow रहेगा, उसको सबसे ज्यादा importance दी गई है, किस तरह से लोग आएं तो उनको parking के लिए space मिले, वो parking की space, तीन यहाँ पे modes integrate हो रहे है, railway, bus और metro, प्लस अपनी personal car से कोई आए, auto से आए, cycle से आए, इन सारे के सारे modes को seamless integration का इसमें planning है, किस तरह से drop-off zones रहेंगे, किस तरह से pick-up zones रहेंगे, यह complete इसका master plan है, यह आपके सामने complete इसका master plan है, दो जो domes देख रहे हैं आप, यह दोनो domes, उपर की तरफ जो आपको दिखाई दे रहे हैं, यह domes है, station के domes, four floors होंगे उसमें, roof plaza के, चार floors होंगे, और उसकी नीचे platforms, और उसके आसपास का जितना भी area है, उसका एक master plan, DDA, Delhi government, CPWD, forest department, DUAC, वगरा वगरा जितनी भी हमारी Delhi की agencies है, UTPAC, उन सब agencies के साथ मिलके इसका एक master plan प्यार किया गया है, यह आप अगर देखेंगे, यह दोनों domes station के हैं, और उसके चारों तरफ एक elevated roads का corridor आपको दिखाए देगा, चारों तरफ आपको elevated road का corridor सिसमें बनेगा, entry से लेके exit तक एकदम seamless flow होगा traffic का, यह station का view देखेगा, elevated roads, यह आप देख रहें, यह roads इसकी entry और exit की elevated roads रहेंगी, यह complete एक तरीके से उस area का complete rejuvenation होगा, इस station के development के साथ यह साथ, यह अंदर से view, roof plaza एक, दो, तीन, चार views हैं, उसके अंदर जैसा विस्तरित तरीके से अगर आप देखें, बहुत सारे अच्छे spacious waiting areas, food courts, बच्चों के खेलने के लिए अलग से जगे, जो local products हैं, उनके लिए रखने के अलग से जगे, sales की जगे, इस तरह से करके, पूरा एक international तरीके से इसका development का plan बनाएं, जो भी passengers आएंगे, वो roof plaza के level पे ही उतरेंगे, वहाँ पे wait किया, और जब गाड़ी आई, तब escalator से या सीडियों से,